हेलो फ्रेंद्स वेलकम तुदे मैट्स क्लास और आज का हमारा टॉपिक है बोट एंड स्ट्रीम जिसे हिंदी में बोलते है धारा और नाव संबंदी प्रश्न ठीक है हम इससे रिलेटेट क्वेश्चन स्टार्ट करें इससे पहले इसके बारे में एक ब्रीफ लुक ले लेत है बोट और यह है वाटर ठीक है अब हम स्टार्ट करते हैं स्टिल वाटर मानि बोट की स्पीड किसमें स्टिल वाटर मानि शांत जल में बोट की स्पीड क्या होगी एक्स किलोमीटर पर ठीक है और स्पीड ओफ स्ट्रीम इन स्टिल वाटर ठीक है धारा की धारा की चाल शांत जल में वो क्या होगी वाई कीलोमीटर पर ठीक है और स्पीड ओफ बोट in downstream जो की होगी x plus y km per hour और speed of boat in upstream वोगी x minus y km per hour ठीक है तो यहाँ पर आप देख वेक्ते हैं speed of boat in still water x km per hour speed of stream in still water y km per hour speed of boat in downstream x plus y km per hour and speed of boat in upstream is x minus y km per hour देखिए अगर धारा की दिशा में धारा की दिशा में अगर चल रही है नाओ ठीक है तो हम उसको कर देंगे x plus y km per hour और अगर धारा की विप्रीत दिशा में नाओ चल रही है विप्रीत दिशा में तो x minus y km per hour कर देंगे ठीक है अगर सेन धारा की दिशा में चल रही है ऐसे या ऐसे तो x plus y जाएगी और अगर नाओ की दिशा और धारा की दिशा विप्रीत है तो x minus y km per hour हो जाएगी अगर आपको ये इतना भी आपने याद रख लिया कि धारा की दिशा में अगर नाओ भी धारा की दिशा में धारा की दिशा दोनों सेम है नाओ और धारा की दिशा इधर की तरफ या इधर की तरफ या इधर की तरफ जल में एक तैराक की चार 10 किलोमीटर परार है तथा धारा की चार 5 किलोमीटर परार है तो धारा की दिशा में तैराक की चार बता है ठीक है देखिए शांत जल में एक तैराक की चार 10 किलोमीटर परार है तो मानि शांत जल मानि स्टेल वाटर में तैराक की चार कितनी है एक्स किलोमीटर मानि 10 किलोमीटर परार ठीक है और शांत जल में धारा की चार मानि वाई हमने तैराक की चार को एक्स माना है शांत जल में हमने तैराक की चार को एक्स माना है जो कि है 10 किलोमीटर परार ठीक है तो हो जाएगा एक्स प्लस वाई धारा की ही दिशा में तैराक की चार बता नहीं तो वो होगा 10 प्लस 5 जो कि है 15 किलोमीटर परार ठीक है अगर हमने इसको अच्छे से समझ लिया और ठीक अगर इसके उलट कर देंगे सेम रहेगा और धारा की यहां पर एक एक्स्ट्रा वर्ड लिख दिया जाए कि विप्रीत दिशा में तैराक की चार बताएए तो विप्रीत का में आपको बताय था x-y km परार होगा तो 10-5 इक्वल्स तो 5 km परार तो देखा आपने हमने एक की question की दो पार्ट कर दिये और इसका पहला brief रेनी के वज़े से इसे solve करना कितना असाम लेगा ठीक है अब हम ऐसे ही नाव और धारा से related थोड़े difficult questions की तरह चलता है अगरा question है नाव की धारा नाव की धारा की दिशा में चाल 8 km परान है तथा धारा की विपरीट धारा की धार दिशा में चाल टू किलो मीटर परान है तो जल में नाव की बताओ ठीक है यहां पी प्वेशन है कि नाव की धारा की दिशा में चार 8 km परा रहा है और धारा की विप्रीद दिशा में चार 2 km परा रहा है तो धारा की दिशा में एक्स प्रस वाई वो है 8 km परा और धारा की विप्रीद दिशा में एक्स माइनस वाई वो है 2 km परा अब हमें जल में नाव की चाल बतानी है तो x इक्वल्स टू 8 प्लस 2 अपॉन 2 जो की है 10 अपॉन 2 मानी 5 5 किलोमीटर पर आदे ठीक है यहाँ पे ग्वेश्चन हो गया हमें धारा की दिशार में चाल बतानी थी इसलिए x माइनस y ठीक है और अब इस शांजल में नाव की जाल बतानी थी तो वो हो गया दोनों को प्लस करने के बाद 2 से डिवेट दे दिया तो आंसर क्या है गया 5 किलोमीटर पर ठीक है इसी तरह आगे क्वेश्चन में चलता है अगला क्वेश्चन है एक व्यक्ति धारा की दिशा में तीस किलोमीटर की दूरी दो घंटे में टै करता है तथा धारा की विपरीत दिशा में पंद्रा किलोमीटर की दूरी पांच घंटे में टै करता है शांत जल में शांत जल में तैराक की चाल बताओ ठीक है तो पहले धारा की दिशा धारा के दिशा में ये तो यहां पर धारा की दिशा में तीस किलोमेटर की दूरी वह कितने समय में कर रहा है दो गुंटे में तो यहां पर क्या आगई स्पीट 15 ठीके तो पर धारा की दिशा में स्पीड लिखनी होती है तो दूरी दे रखी तो दूरी और समय को हमने स्पीट में निकाल लिया स्पीट के फॉर्मूला में पूट करके जो कि दूरी बटा समय तो तो थर्टी अपॉन टूरी को स्पीट 15 किलोमीटर परा उसी तरह धारा की विप्रीट दिशा जो कि है एकस माइनस वाई जिसकी भी डिस्टेंस अपॉन टाइम दे रखा है जो कि होगा थ्री तांसर हो गया थ्री किलोमीटर परा ठीक है धारा की दिशा में उसकी चाल होगे 15 किलोमीटर परा और धारा की विप्रीट दिशा में 3 किलोमीटर परा अब हमें तरहा की चाल बतानी है जो कि है एक्स जो किये 50 प्लस 3 अपॉन 2 18 अपॉन 2 इक्वल्स टू 9 किलोमेटर पर ठीक है तो आपने देखा कि जो धारा और नाव की वेशन जो में फ्रीकी दिखते हैं अगर आपने बेसिक कॉंसेप्ट को देख लिया है तो यह सौल तरना कितना ही आसान हो गया है इसी तरह आगे शलता है नेक्स्ट क्वेश्चिन की तरफ जो कि थोड़ा और डिपे करेट है एक नाव कुछ दूरी धारा की दिशा में तै करने में जितना समय लेती है उसका दुगना समय इतनी ही दूरी को धारा की वित्रीत दिशा में तै करने में लगती है है यदि धारा की चार पूर किलो मीटर पर आर है तो शान्त जल में नाव की चार बतानी है ठीक है? इतनी ही दूरी को धारा की वित्रीत दिशा में तै करने में लेती है यदि धारा की चार चार किलो मीटर पर आर है तो शान्त चल में नाव की चार आपको बतानी है ठीक है? तो ये कुछ दूरी है जो कि हमें पता नहीं है डिस्टेंस ठीक है? तो धारा की दिशा में मनी X प्लस Y जितना समय जते से उतना समय धारा की वित्रीत दिशा मनी X माइनस Y मिलेती है इसमें तो नॉर्मल टाइम ले रही है और इसमें जो लगने वाला टाइम है वो उसका दुगना है तो X प्लस Y T इकोल्स टू X माइनस 5 टू टी ठीक है? तो और दोनों की चाल 4 किलोमेटर पर आ रहे है तो X प्लस 4 टी इकोल्स टू X माइनस 4 टी होगा ठीक है? तो यहाँ पर इस T से ये T कैंसल हो गया तो अब हो गया X प्लस 4 इकोल्स टू 2X माइनस 8 तो यहाँ पर क्या हो गया? X इकोल्स टू माइनस का ही तो जाके माइनस का 4 हो जाएगा तो माणि 12 किलोमेटर पर आ हो गया ठीक है? मैं आपको यह क्वेश्चन वापी समझा जाती हूँ दारा के दिशा में जो चितना समय ले लाए, जो टाइम है वो दारा के दिशा में उसका दुगना है यदि दारा की 4 है तो शांत जल्ममे उसकी नाव बताने पैं में यहाँ पर स्ट्रीम से रिलेटेट और क्वेस्टिन्स देखने के लिए देखते हैं हमारा चानल और पसंद करते हैं थाइंक यू